हेलो फ्रेंड्स, मैं स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं HCL INFOSYSTEMS LIMITED के बारे। आज हम लोग इसका टारगेट और स्टॉप लॉस जानेंगे। थ्री आवर के चार्ट पैटर्न से लेकर मंथली के चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके हम लोग टारगेट और स्टॉप लॉस को जानेंगे। ठीक है फ्रेंड, और कोई भी न्यूज़ होगा अगर वीडियो में तो मैं न्यूज़ का स्क्रीनशॉट आपको वीडियो के एंड में दे दूँगा, मगर फ़िलहाल इस पे कोई भी न्यूज़ नहीं है लेटेस्ट। ठीक है फ्रेंड, क्योंकि मैं न्यूज़ के बारे आपको पढ़ के या डिटेल में समझा के नहीं बताऊंगा, मैं न्यूज़ पे वीडियो नहीं बनाता हूं, मगर फिर भी मैं न्यूज़ को ऐड कर दूंगा वीडियो के एंड में। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। थ्री आवर के चार्ट पैटर्न पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा चौदह रुपये पैंतीस पैसे का। इसका सेकंड टारगेट होगा चौदह रुपये नब्बे पैसा का। इसका थर्ड टारगेट होगा पंद्रह रुपये साठ पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा वो होगा तेरह रुपये पैंसठ पैसे का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा तेरह रुपये तीस पैसे का। इसका थर्ड स्टॉप लॉस जो होगा वो होगा तेरह रुपये का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग देखेंगे डे कैंडल पे। डे कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा पंद्रह रुपये पैंतीस पैसे का। इसका सेकंड टारगेट होगा सत्रह रुपये पचहत्तर पैसे का। इसका जो थर्ड टारगेट होगा वो होगा इक्कीस रुपये नब्बे पैसे का, इक्कीस रुपये नब्बे पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा तेरह रुपये पैंसठ पैसे का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा ग्यारह रुपये बीस पैसे का। इसका थर्ड स्टॉप लॉस होगा नौ रुपये पैंतालीस पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे वीकली कैंडल पे। वीकली कैंडल पे इसका फर्स्ट टारगेट होगा सत्रह रुपये पंद्रह पैसे का।
इसका सेकंड टारगेट होगा बीस रुपये का। इसका थर्ड टारगेट होगा छब्बीस रुपये बीस पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा तेरह रुपये पाँच पैसे का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा आठ रुपये दस पैसे का। इसका थर्ड स्टॉप लॉस हो जाएगा चार रुपये का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे मंथली कैंडल पे। मंथली कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा सत्रह रुपये दस पैसा का। सत्रह रुपये दस पैसे का। इसका सेकंड टारगेट होगा बीस रुपये पचास पैसे का। इसका थर्ड टारगेट होगा छब्बीस रुपये पंद्रह पैसे का। छब्बीस रुपये पंद्रह पैसे का। अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा बारह रुपये नब्बे पैसे का। बारह रुपये नब्बे पैसे का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा आठ रुपये पाँच पैसे का। आठ रुपये पाँच पैसे का। इसका थर्ड स्टॉप लॉस होगा तीन रुपये पचासी पैसे का। तीन रुपये पचासी पैसे का। ठीक है फ्रेंड, आशा करता हूँ फ्रेंड ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।